ओम नमः शिवाय। दर्शकों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि भगवान शिव की दया से आप लोग भी अच्छे होंगे। दर्शकों, आज मैं आप सबको jivitputrika vrat की कथा सुनाने जा रहा हूं। अतः कथा के अंत तक बने रहिए, जिससे आपका पूरा लाभ मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। इसके पहले दर्शकों, यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दर्शकों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धार्मिक कथाओं के मुताबिक बताया जाता है कि एक विशाल पाकड़ के पेड़ पर एक चील रहती थी। उसे पेड़ के नीचे एक सियारिन भी रहती थी। दोनों पक्की सहेलियां थीं। दोनों ने कुछ महिलाओं को देखकर जितिया व्रत करने का संकल्प लिया और भगवान श्री जीमूतवाहन की पूजा की, व्रत करने का प्रण ले लिया। लेकिन जिस दिन दोनों को व्रत रखना था उसी दिन शहर के एक बड़े व्यापारी की मृत्यु हो गई और उसके दाह संस्कार में सियारिन को भूख लगने लगी थी। मुर्दा देखकर वह खुद को रोक न सकी और उसका व्रत टूट गया। यह पर चील ने संयम रखा है और नियम और श्राद्ध से अगले दिन व्रत का पारण किया। अगले जन्म में दोनों सहेलियों ने ब्राह्मण परिवार में पुत्री के रूप में जन्म लिया। उनके पिता का नाम भास्कर था। चील बड़ी बहन बनी और सियारिन छोटी बहन के रूप में जन्मी। चील का नाम शीलवंती रखा गया। शीलवंती की शादी बुद्धिसेन के साथ हुई, जबकि सियारिन का नाम कपूतरावती रखा गया और उसकी शादी उस नगर के राजा मलायकेतु से हुई। भगवान जीमूतवाहन के आशीर्वाद से शीलवंती के सात बेटे हुए, पर कपूरावती के सभी बच्चे जन्म लेते ही मर जाते थे। कुछ समय बाद शीलावती के सात पुत्र बड़े हो गए और वे सभी राजा के दरबार में काम करने लगे। कपूरवती के मन में उन्हें देख ईर्ष्या की भावना आ गई। उसने राजा से कहकर सभी बेटों के सर काट दिए। उसने उन्हें सात नए बर्तन मंगवा कर उसमें रख दिया और लाल कपड़े से ढककर शीलावती के पास भिजवा दिया। यह देख भगवान जीमूतवाहन ने मिट्टी में से सातों भाइयों के सिर बनाए और सभी के सिरों को उसके धड़ से जोड़कर उन पर अमृत छिड़क दिया। इसमें उनमें जान आ गई। सातों युवक जिंदा हो गए और घर लौट आए। जो कटे सिर रानी ने भेजे थे वे फल बन गए। दूसरी ओर रानी कपूर कपूरावती बुद्धिसेन के घर से सूचना पाने को व्याकुल थी। जब काफ़ी देर सूचना नहीं आई तो कपूरावती स्वयं बड़ी बहन के घर गई।
वहाँ सबको जिंदा देखकर वह सन्न रह गई। जब उसे होश आया तो बहन को उसने सारी बात बताई। अब उसे अपनी गलती का पछतावा हो रहा था। भगवान जीमूतवाहन की कृपा से शीलावती को पूर्व जन्म की बातें याद आ गई। यह कपूरावती को लेकर उस पाकड़ के पेड़ के पास गई और उसे सारी बातें बताई। कपूरावती बेहोश हो गई और मर गई। जब राजा को इसकी खबर मिली तो उन्होंने उसी जगह पर जाकर पाकड़ के पेड़ के नीचे कपूरावती का दाह संस्कार कर दिया। कैसी लगी वीडियो दोस्तों? यदि अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।